हेलो दोस्तों आज हम बनाने जा रहे हैं तड़के की रेसिपी एकदम हम रेस्टूटेंट स्टाइल में आपको बना के दिखाएंगे और सॉरी फॉर दी वॉइस डोन मैंड मेरा आज थोड़ा सा गला खराब है तो प्रीज एजस्ट कर लीजेगा तो यहाँ पे मैंने यहाँ पे मैंने एक कप के करीब चना डाल लिया है आपको वह भी डाल ले सकते हैं अब इसको हम दो से तीन बार अच्छे से वाश कर लेंगे पानी डाल कर इसको आप अच्छे से वाश कर लेजेगा तीन से चार बार जितना अच्छे से पानी डाल कर वाश कर लेजेगा अ यानिकि जाने पे यहां पर सकते हैं तो यहां पर मैंने तीन से चार गलास पानी अच्छे से डाल दिया है वैसे तो हम बाहर रेस्टोरेंट या होटल में जाके तो तड़का और पिलाओ और डेली ओर करते हैं लेकिन बेटर है कि हम घर में बनाएं अच्छा और हिल्दी खाना बनाएं और इससे अच्छा क्या ही हो सकता है तो देखिए यहां पर जो हमारा डाल था जिसके अच्छा से वॉष कर लिया था को में अच्छे से डाल डेंगे कुकर में तो देखिए यहां पर में ने studied को अच्छे तरब से डाल दीया अब इसमें इंधिन एक चमशक क्यूंए सब्ली यह यहां पर हम दाल को जहना फ् प्रेशर कुकर को ठकन से बंद कर देंगे तो देखी यहां पर मैंने अच्छे से इसको बंद कर दिया है तो यहां पर मैंने दो से तीन सीटी आने तक इसको अच्छे से गास पर रखा था मीडियम आज पर यह रखेगा और दो से तीन सीटी आने तक इसको रखेगा तो देख के लिए हम इसको तड़का लगाएंगे तो यहां से अलग से अलग से फ्राय कर रहे हैं आप चाहे तो उसमें भी आप सारे वेजी वेगरा जो है डाल के उसको अच्छे से कर सकते कूकर में तो हमार मैने एक कढ़ाई लिया है और उसके बाद यहाँ पर मैंने दो से तीन मले चमश मस्टरोड यहनी कि सरसो का तेल यूज़ किया है आप चाहे तो इसमें रिफाइनॉल भी यूज़ कर सकते हैं लेकिन सरसो के तेल से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है यहाँ पर मैंने चमश सरसो चमश जीरा और 2-3 लाल सूख सालो यह पर यहाँ चमश सबते यहाँ पर यहां पर जाना और यह चमश जाता है बहुत अच्छा है आप उसका जरूर्चा जरूरा झाना करो पर चौब आनियन डाल रहे तेमैटो डाल रहे हैं और उसके बाद इस सब को अच्छे से डाल के मिक्स करें आपके पास जो भी अवैलेबल हो डाल ये और आपको इसक्प करना बिसिकली इकदम प्लेन भी बना सकते हैं तो देखें यहाँ पर चला लिए अच्छे से भून लि रिक्याए यह बसक्च दर्दरा से क्योंकि असे बहुत अच्छा फिल रहता पेस्ट बना अच्छा नहीं लगेगा लेकिन यह जो दर्दरा वालबाव पेस्ट होता है नो बहुत चाहा होता है यंदि कि थोड़ा रफली तीक है अब उसमें हम थोड़ा सा नमक आड करेंग गोल की पाउडर और फिर, जीरा पाउडर, धन्या पाउडर, एक चोटे चमज, सब को डाल दिए हैं, और एक चोटे चमज, गरम मसाला डालके, अच्छा सा मिक्स कर लेंगे, तो आपके पास जो भी मसाला अवेलिबल है, वो आप डाल दीजे, तो सबको अच्छे से डाल के mix कर लीजें तो देखिए यह हमारा मतलब अब तड़का के लिए ready है अब यहाँ पे हमने तड़का को डाल दिया है तो देखिए यहाँ पे जो डाल है वो खड़ा रखा है मैंने आप चाहे तो इसको mash भी कर सकते है जो potato mash राता या मत्री जोसको ह तो देखिए आज से आपको एक से दो बॉइल आने तक अच्छा तो को कर लेना और मेंस्ट ही हमारे रेडी है तो देखिए अब हमारा जो तड़का है इसमें अच्छे से बॉइल आ चुका है और यह देखने में बहुत डिलिशियोस और यमी लग रहा है तो यह निकी यह बनी के रेडी हो चुका और देखिए कितना प्यारा कर रहा हुए तो चलिए अब हम इसको सर्फ करते हैं तो यहाँ पर मैंने इसको सर्फ किया है तो देखिए कितना अच्छा यह दिख रहा है यहाँ पर मैंने वेजटेबल पिलाव के साथ सर्फ किया है एक तम प्लीन पि ज्बर्ण दोशों